क्या भूदिया हो गया बुराडी का मुर्दा घर क्या लेलित के घर में हो गया भूतों का देरा क्या रह मौतों के बाद परोसियों की उड़ी नींद मुर्दा घर से डर लगता है जिस घर में कभी खुशिया बरस्ती थी जिस घर के आसपास चहल पहल हुआ करती थी वहाँ इन दिनों मौत का सनाता है एक जुलाई की सुबह जिस तरह इस घर से ग्यारह लोगों का शव मिला उससे दिल्ली के बुराडी में दहशत सी फैल गई है खासकर इस घर के आसपास रहने वाले लोग बेहद डरे डरे से हैं ललित भाटिया के जिस घर में ग्यारह लोगों की मौते हुई उस घर को सील कर दिया गया है लेकिन सील घर में कुछ ऐसी अनहुनी हो रही है जिसको लेकर आसपास के लोग धर धरा रही है ललित भाटिया के घर के चछत पर लाल रंग का एक टब दिख रहा है जिसमें कपड़े भरे हुए हैं दावा किया जा रहा है कि जब ये घर सील किया गया था उस वाक्त छट पर कुछ नहीं था आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं एक तस्वीर छट के उपर से ली गई है जिसमें छट पर कुछ नहीं दिखाई दे रहा है इसके बाद ही घर को सील किया गया था अब दूसरी तस्वीर में एक लाल रंग का टब दिख रहा है जिसमें कपड़े भरे हुए है एक नहीं ऐसी कई बाते हैं जिनके चलते ललित भाटिया के आसपास की लोग डरे हुए है उनकी रातों के नींद उड़ गई है हालत तो ये हो गई है कि अब ओटो वाले भी बुड़ाडी में ओटो ले जाने से मना करने लगे है ललित भाटिया के पड़ोसी चरण जीत की बेटी भी इस हादसे के बाद बहुत डरी हुई है उनकी बेटी परिवार के बच्चों को जानती थी आए दिन उन से उनका मिलना जुलना होता था अब उन सभी की मौत हो जाने के बाद ये बच्ची रात में अचानक ही नेन से उठ बैठती है दिन रहने तक तो बुराड़ी का हाल सामानी रहता है लेकिन शाम ढ़लने के बाद पूरे इलाके में दहशत सी फैल जाती है एक ही घर में जिस तरह से 11 लोगों ने मौत को गले लगाया जिस तरह मौत से पहले मौत के स्क्रिप्ट लिखी जिस तरह से पूरा परिवार मरने के लिए एक सा तयार हो गया जिस तरह खामोशी के साथ पूरे परिवार ने आत्म हत्या कर ली उस से आसपास की लोग भीतर तक हिल गए हैं रात के सरनाटे में यहां खौफ का डेरा हो जा रहा है